नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे वशी करण के इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों बहुत सी महिलाएं अपने पती से बहुत परेशान रहती हैं वो चाहती हैं कि उनका पती उनके वश में हो उनकी हर बात मानें तो आज का ये वीडियो मैं अबने प्रेमी को अपने वश में करना चाहती हैं वो भी इस वीडियो को जरूर देखें अगर आपके प्रेमी आपकी बात में हर बात में उन्हें आप से कोई ना कोई जगड़ा होता रहता हैं कोई बी बात पर आप एक मत पे नहीं पहुंच पाते हैं तो दोस्तों इस व अपने पती को या अपने प्रेमी को अपने वश में कर पाएंगी। उसके बाद आप उनसे जो भी कहेंगी वो तुरंट उस बात के लिए राजी हो जाएंगे। आप लोगों के बीच के जगडे जो हैं वो खत्म हो जाएंगे। और साथ ही साथ दोस्तों आप दोनों के वीच में वेदहां प्यार बढ़ जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको बताती हूं इसे करने का तरीका लेकिन उसे पहले अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पैल आइकन को ढ़ा दिजिए दोस्तों जिससे कि आपको नए वीडियो के अपडेड भी जिहां याद रखिए काम करते करते चाहें आप कुछ भी काम कर रही है खाना बना रही है जाड़ों कोछा कर रही है घर के कोई भी काम कर रही है उस टाइम आपको एक मंत्र बोलना होगा और उसके बाद आपको अपने पती के उपर इस उपाएं को पूरा खतम करना होगा तो ओम क्लीम क्रिशनाय नमह इस मंतर का उचारण आपको दिन भर जब तक आप जाग रही होंगी तब तक आपको करना है यानि सूर्योदय से लेकर सूर्यास तक आपको इस मंतर का उचारण अपने मन में करते रहना है और इलाइची का जो मैंने आपको बताया एक इलाइची नहीं है सिर्फ मूं में रखनी है जब भी आप खाना खा रही होंगी या पानी पी रही होंगी इलाइची को निकाल लीजे और कहीं अच्छे से साफ सुतुरी जगे पर रख दीजे फिर बाद में उसको वापस आपको अपने मूं के अंदर रख लेना है शाम की समय जब आ एक ऐसा उपाय है जिससे आपके पती आपके वश में होगे जी हां आप उनसे जो भी कहेंगी वो करने के लिए तयार होगे जितना प्यार आप अपने पती से करती है उतना ही प्यार आपके पती भी आपसे करने लग जाएंगे तो आप इस उपाय को कीजिए दोस्तों अग से बात कर सकती हैं अगर चाहते हैं कि यह उपाय कम के लिए करें तो भी आप में और कर सकती है तो दोस्तों आज के विडियो में बसंना झांगि अगले विडियों में वीडियों देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धल्ले वाध कि